नमस्कार, मैं हूं दिव्या, Bihari news में आपका स्वागत है। आज है तेरह फरवरी, दिन मंगलवार। खबरों के उभरने से पहले एक नजर सुर्खियों पर। ऊर्जा विभाग ने cyber fraud को लेकर किया अलर्ट। फ्लोर टेस्ट में सरकार के पक्ष में पर एक सौ उनतीस वोट, स्पीकर को हटाने के लिए एक सौ पच्चीस वोट। मसाल जुलूस निकालने वाले शिक्षकों पर होगी कार्रवाई। तेजस्वी यादव की BJP को चुनौती, नीतीश कुमार की नहीं पलटने की क्या लेंगे गारंटी। बिहार में वायु परिवहन से लेकर रेस्टोरेंट के कारोबार में इजाफा। बिहार विधानसभा के नए अध्यक्ष होंगे नंद किशोर यादव। रोहित शर्मा ने ट्वेल्थ फेल मूवी की सराहना की। चलिए बढ़ते बिहार के अब तक के 25 बड़ी खबरों की ओर विस्तार से। दसवीं पास उम्मीदवारों के लिए Delhi subordinate service selection board ने निकाली भर्ती। Nursing officer, pharmacist, cook, senior officer, HR, translator Hindi सहित कई पदों पर Delhi subordinate service selection board द्वारा भर्ती निकाली गई है। आवेदन प्रक्रिया आज से शुरू है। भर्ती करने के लिए इच्छुक उम्मीदवार इसके आधिकारिक वेबसाइट D S S B dot Delhi dot G O V dot in पर जाकर आवेदन कर सकते हैं। आवेदन करने की अंतिम तारीख तेरह मार्च दो हज़ार चौबीस है। जो भी उम्मीदवार इन पदों के लिए आवेदन करेंगे उनके लिए जरूरी है कि उन्होंने दसवीं या डिप्लोमा या नर्सिंग या संबंधित क्षेत्र में यूजी या पीजी या बीएड की डिग्री प्राप्त की हो। उम्मीदवारों की न्यूनतम आयु सीमा अठारह वर्ष और अधिकतम आयु सीमा सत्ताईस वर्ष से लेकर तीस वर्ष निर्धारित की गई है। भर्ती से संबंधित अधिक जानकारी के लिए आप इसके आधिकारिक वेबसाइट पर जा सकते हैं। ऊर्जा विभाग ने cyber fraud को लेकर किया अलर्ट। बिहार में cyber fraud लोगों को अपना निशाना बना रहे हैं। ये लोगों से अलग अलग प्रकार से ठगी की घटना को अंजाम दे रहे हैं। वहीं बिहार सरकार के ऊर्जा विभाग ने cyber fraud को लेकर अलर्ट किया है। साथ ही बताया है कि मीटर रिचार्ज नहीं होने पर डिस्कॉम कंपनियां सुबह दस बजे से लेकर दोपहर के एक बजे ही बिजली काटती हैं। वहीं रिचार्ज नहीं होने पर यदि कोई बिजली के काटने की धमकी देता है तो अलर्ट हो जाए, तो तुरंत ही दिए गए नंबर पर कॉल नहीं करना चाहिए। साथ ही किसी लिंक पर भी तुरंत क्लिक नहीं करना चाहिए। ऐसा करने पर आप cyber fraud का शिकार हो सकते हैं। साइबर ठगी के शिकार होने पर एक नौ तीन शून्य नंबर पर कॉल करना चाहिए। साथ ही cyber cell hyphen B I H at the rate N I C dot in पर ईमेल किया जा सकता है। सतर्कता से ही सुरक्षा संभव हो पाता है। फ्लोर टेस्ट में सरकार के पक्ष में पर एक सौ उनतीस वोट, स्पीकर को हटाने के लिए एक सौ पच्चीस वोट। बिहार विधानसभा में नीतीश कुमार ने विश्वास मत का प्रस्ताव रखा। एनडीए के पक्ष में एक सौ उनतीस वोट पड़े। वहीं सदन से विपक्ष ने वॉकआउट कर दिया, इसलिए विपक्ष को शून्य वोट पड़े। आपको बता दें कि आरजेडी विधायक चेतन आनंद, प्रहलाद यादव और नीलम देवी ने नीतीश कुमार का समर्थन किया। वहीं आरजेडी के स्पीकर अवध बिहारी चौधरी के खिलाफ अविश्वास प्रस्ताव पर एक सौ पच्चीस वोट पड़े हैं। विपक्ष के साथ एक सौ बारह विधायक थे। मालूम हो कि स्पीकर को हटाने के साथ ही साफ हो गया था कि नीतीश कुमार के पास बहुमत है। वहीं अवध बिहारी चौधरी ने कहा कि जो होना था वह हो गया। हम लोकतांत्रिक व्यवस्था में विश्वास रखते हैं और हमने कुर्सी की मर्यादा रखी है। हमने अविश्वास प्रस्ताव का लोकतांत्रिक तरीके से सामना किया है। पहले हम स्पीकर थे, अब नहीं है।
बिहार पर्यटन में आज हम बात करेंगे Cyclopean Wall के बारे में। यह दीवार बिहार के राजगीर में स्थित है। इसका निर्माण बड़े पैमाने पर अवांछित पत्थरों से करवाया गया था। देखने में यह दीवार प्राचीन ग्रीक दीवारों के ही समान लगता है। राजा बिंबिसार और उनके पुत्र अजातशत्रु की राजधानी यह प्राचीन शहर हुआ करती थी। इस दीवार से शहर के चारों तरफ किलाबंदी के निशान देखने को मिलते हैं। कहा जाता है कि यह दीवार चीन के दीवार से भी पुराना है। इस किलेबंद शहर में प्रवेश के लिए बत्तीस बड़े दीवार और चौसठ छोटे दीवार थे। इसकी चर्चा पाली ग्रंथों में भी देखने को मिलती है। यदि आप यदि आप भी इतिहास को देखने और समझने का शौक रखते हैं तो यहाँ भ्रमण के लिए आ सकते हैं। तेजस्वी यादव की बीजेपी को चुनौती, नीतीश कुमार की नहीं पलटने की क्या लेंगे गारंटी। बिहार विधानसभा में नीतीश कुमार ने विश्वास मत पेश किया है। सदन में पूर्व डिप्टी सीएम तेजस्वी यादव जमकर बरसे हैं। उन्होंने बीजेपी को चुनौती देते हुए कहा कि क्या गारंटी लेने वाले मुख्यमंत्री नीतीश कुमार की फिर से नहीं पलटने की गारंटी लेंगे। राजद नेता ने अमित शाह के दरवाजे बंद वाले बयान पर भी हमला बोला है। तेजस्वी यादव ने कहा कि बोलते थे कि दरवाजा बंद हो गया है, लेकिन यह क्या हो गया, उनकी बात में कोई दम नहीं है। वहीं नीतीश कुमार को लेकर तेजस्वी यादव ने कहा कि आपने नरेंद्र मोदी को रोकने का झंडा उठाया था, लेकिन आपके काम को अब मैं आगे बढ़ाऊंगा। नीतीश कुमार ने पाला बदलने का इतिहास कायम कर दिया है। नौ बार बिहार के मुख्यमंत्री पद की शपथ लेने के लिए आपको बधाई, लेकिन एक ही सदन में तीन बार सीएम पद का शपथ लेने का इतिहास कोई और नहीं बना पाएगा। मसाल जुलूस निकालने वाले शिक्षकों पर होगी कार्रवाई। मसाल जुलूस निकालने वाले शिक्षकों पर कार्रवाई होगी। शिक्षा विभाग इनके खिलाफ एक्शन लेने वाला है। इनकी पहचान करने को लेकर शिक्षा विभाग ने आदेश जारी किए हैं। माध्यमिक शिक्षा निदेशक कन्हैया प्रसाद ने इस संबंध में सभी शिक्षा पदाधिकारियों को पत्र लिखा है। साथ ही इन पर कार्रवाई का भी आदेश दिया है। दरअसल सक्षमता परीक्षा के विरोध में अलग अलग जिलों में नियोजित शिक्षकों ने प्रदर्शन किया था। तीन बार फेल होने पर नौकरी से बर्खास्त करने का इन्होंने विरोध किया था। साथ ही इनकी मांग है कि परीक्षा ऑनलाइन नहीं ली जाए। शिक्षक मांग कर रहे हैं कि परीक्षा ऑफलाइन ली जाए। मसाल जुलूस के खिलाफ अब कार्रवाई होगी। आपको बता दें कि शिक्षक संघ ने तेरह फरवरी को बिहार विधानसभा का घेराव करने की चेतावनी दी थी। सीएम नीतीश का आरजेडी पर आरोप, विधायकों को इधर उधर करने के दिए जा रहे थे रुपए। मुख्यमंत्री नीतीश कुमार ने आरजेडी पर बड़ा आरोप लगाया है। उन्होंने कहा है कि ये विधायकों को इधर उधर करने के लिए लाखों रुपए दे रहे थे, ये पैसा कहां से आया, हम इसकी जांच करवाएंगे। सीएम ने कहा कि पंद्रह सालों तक लालू राबड़ी की सरकार थी तो शाम में कोई आदमी घर से बाहर नहीं निकलता था। आरजेडी को शिक्षा मंत्रालय देने पर ये गड़बड़ी करने लगे। साल 2005 से हम लगातार काम कर रहे हैं। मुख्यमंत्री ने कहा कि हम सबका ख्याल रखेंगे, राज्य के लिए काम किया जाएगा और हम तीनों एक साथ रहेंगे। सीएम के पैसा कमाने वाले आरोप के बाद सदन में हंगामा शुरू हो गया और विपक्ष ने सदन से वॉकआउट कर दिया था। आपको बता दें कि फ्लोर टेस्ट में एनडीए की सरकार ने बहुमत हासिल कर लिया है। पक्ष में एक सौ उनतीस वोट पड़े हैं, जबकि विपक्ष में शून्य वोट पड़े।
राजधानी जलाशय में 30 विभिन्न प्रजाति के मिले पक्षी। patna के पुराने सचिवालय में राजधानी जलाशय स्थित है। यहाँ ठंड के मौसम में विदेशी प्रवासी पक्षी मेहमान बनकर आते हैं। इनकी चहचहाहट से पूरा परिसर गूंज उठता है। यहाँ पहुंचने पर लोगों को शांति मिलती है। यहाँ विदेशी पक्षियों का आना जाना शुरू हो जाता है। ये लोगों के लिए आकर्षण का केंद्र बना रहता है। यहाँ तीस अलग अलग प्रजाति के पक्षी मिले हैं। दरअसल एक सर्वे में इस बात का खुलासा हुआ है कि यहाँ sand piper, gadwall, northern shoveler, garganey, whistling teal जैसी पक्षियां मिली हैं। प्रवासी पक्षियों के साथ साथ स्थानीय पक्षियों की भी गिनती की गई है। यहाँ स्थानीय पक्षियों की संख्या हजार के करीब पाई गई है। आपको बता दें कि यहाँ पर उत्तरी अमेरिका, सेंट्रल यूरेशिया, उत्तरी अफ्रीका, दक्षिण पूर्वी एशिया आदि स्थानों से पक्षी पहुंचते हैं। आरजेडी विधायक चेतन आनंद बोले, तेजस्वी यादव मेरे बड़े भाई। आरजेडी विधायक चेतन आनंद ने कहा है कि तेजस्वी यादव मेरे बड़े भाई हैं। मैं अपने परिवार से मुलाकात करना चाह रहा था, मुझे अपने परिवार से मिलने नहीं दिया जा रहा था। मुझे कुछ अधिक समय तक अंदर रोका गया। लगातार मेरे पिता इस गठबंधन के लिए लगे हुए थे। वहीं मनोज झा ने जिस तरह से ठाकुर जाति को लेकर कहा और उनके परिवार को टारगेट करके बयान दिया था, वह बहुत दुखद है। मालूम हो कि नीतीश कुमार ने सदन में अपना बहुमत साबित कर दिया है। आरजेडी के विधायक चेतन आनंद ने भी सरकार का समर्थन किया। यह राजद खेमे से अलग हो गए। इसके बाद इन्होंने अपनी नाराजगी जाहिर की। आपको बता दें कि ठाकुर का कुआं बिहार में सियासत का मुद्दा बन गया था। आरजेडी सांसद ने राज्यसभा में इसे लेकर एक कविता का पाठ किया था। इसके बाद चेतन आनंद ने इसका विरोध किया है। बिहारी बर्थडे स्पेशल में आज हम बात करेंगे गौरी अयूब के बारे में। इनका जन्म आज के ही दिन वर्ष 1931 में हुआ था। ये एक सामाजिक कार्यकर्ता, लेखक और एक शिक्षक थे। लोग इन्हें 1974 में भारत में आपातकाल की घोषणा के दौरान मानवाधिकारों पर अंकुश लगाने के मुखर विरोध के लिए पहचानते हैं। इन्होंने वर्ष 1971 में बांग्लादेश मुक्ति युद्ध में भी अपनी सक्रिय भूमिका निभाई। एक लेखक के तौर पर इन्होंने कई लघु कहानियां लिखी। इनकी प्रसिद्ध पुस्तकों में ईजे अहाना, अहाना के नीये आदि शामिल है। तेरह जुलाई वर्ष उन्नीस में इन्होंने दुनिया को अलविदा कह दिया। बिहार सरकार के चार मंत्रियों को मिला आप्त सचिव। नीतीश सरकार ने सदन में विश्वास मत हासिल कर लिया है। सरकार के पक्ष में एक सौ उनतीस वोट पड़े हैं, जबकि विपक्ष में शून्य वोट पड़े। वहीं नीतीश कैबिनेट के चार मंत्रियों को सरकारी आप्त सचिव दिया गया है। प्रशासन विभाग की ओर से इस संबंध में सूचना जारी की गई है। पश्चिमी चंपारण के अपर समाहर्ता अखिलेश कुमार को ग्रामीण विकास मंत्री श्रवण कुमार को आप्त सचिव नियुक्त किया गया है। ज्ञानेंद्र कुमार संसदीय कार्य मंत्री विजय कुमार चौधरी के आप्त सचिव होंगे। वहीं डॉक्टर नंद किशोर आर्य मंत्री संतोष सुमन के सरकारी आप्त सचिव होंगे। मंत्री सुरेंद्र कुमार के आप्त सचिव पुनेंदु कुमार होंगे। बिहार में वायु परिवहन से लेकर रेस्टोरेंट के कारोबार में इजाफा। बिहार के लोग खूब उड़ान भर रहे हैं। यहाँ वायु परिवहन में बढ़ोतरी हुई है।
साल भर में परिवहन का कारोबार 143 करोड़ बावन लाख से बढ़कर 228 करोड़ 32 लाख तक पहुंच चुका है। इसी सेक्टर में सबसे अधिक बढ़ोतरी हुई है। बताया जाता है कि दरभंगा एयरपोर्ट से शुरू होने वाले विमानों का इसमें खास योगदान है। वहीं रेस्टोरेंट के कारोबार में 48 प्रतिशत की बढ़ोतरी हुई है, जबकि रेलवे से जुड़े कारोबार में इकतीस प्रतिशत का ग्रोथ हुआ है। वहीं कृषि और मैन्युफैक्चरिंग की रफ्तार धीमी बताई जा रही है। बिहार की आबादी की तुलना में देश की अर्थव्यवस्था में भागीदारी कम है। वहीं सर्विस सेक्टर ने देश की अर्थव्यवस्था को उछाल दिया है। भ्रष्टाचार के युवराज को हमने दिया खिलौना, तेजस्वी यादव पर सम्राट का बयान। उप मुख्यमंत्री सम्राट चौधरी ने पूर्वी डिप्टी सीएम तेजस्वी यादव पर हमला बोला है। उन्होंने कहा है कि भ्रष्टाचार के युवराज को हमने खिलौना दे दिया है, वह खिलौना से खेल लेंगे। वहीं पार्टी के विधायकों को अगर किसी ने गलत करने का प्रयास किया है तो उसकी जांच की जाएगी। अब एक एक फाइल खुलेगी और इसकी जांच होगी। सत्ता के दुरुपयोग से धन अर्जित करने पर उसका हिसाब जनता को देना होगा। दो दिन से यह लोग तांडव कर रहे थे, इसका सारा पोल खोला जाएगा। मुख्यमंत्री नीतीश कुमार ने खुद कहा है कि इसकी जांच की जाएगी। बहुमत नहीं होने पर विपक्ष के लोग खेला करने का, की बात कर रहे थे। वहीं बिहार में एनडीए की सरकार ने फ्लोर टेस्ट में विश्वास मत हासिल कर लिया है, जिसको लेकर भाजपा के कार्यकर्ताओं ने खुशी जाहिर की है। कार्यकर्ताओं ने एक दूसरे को अबीर गुलाल लगाकर और मिठाई खिलाकर जश्न मनाया है। Darbhanga AIIMS का 15 फरवरी को पीएम मोदी कर सकते हैं उद्घाटन। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी Darbhanga AIIMS का 15 फरवरी को शिलान्यास कर सकते हैं। वहीं इससे पहले केंद्रीय स्वास्थ्य सचिव अपूर्व चंद्र दरभंगा पहुंचे हैं। इन्होंने एम्स को लेकर चयनित स्थल शोभन बाईपास और डीएमसीएच परिसर स्थित जगह का जायजा लिया। इस मौके पर बिहार सरकार के स्वास्थ्य सचिव संजय सिंह और दरभंगा के डीएम राजीव रोशन मौजूद रहे। केंद्रीय स्वास्थ्य सचिव ने इनसे जानकारी ली है, साथ ही स्थल का निरीक्षण किया है। इसके बाद केंद्र सरकार की रिपोर्ट सौंपी जाएगी। इसके बाद Darbhanga AIIMS के निर्माण को लेकर इंजीनियर उचित फैसला लेंगे। बिहार के अधिकतर हिस्सों में बारिश की संभावना। आज और कल बिहार के कुछ हिस्सों में मेघ गर्जन और वज्रपात को लेकर मौसम विभाग द्वारा येलो अलर्ट जारी किया गया है। धूप निकलने से मौसम सामान्य है, लेकिन पछुआ हवा के कारण शीतलहर महसूस की जा रही। आज बिहार के अधिकतर हिस्सों में बारिश की संभावना जताई गई है। मौसम विभाग के मुताबिक प्रदेश के अधिकतर हिस्सों में आज का अधिकतम तापमान 24 से 26 डिग्री के बीच रहने वाला है। वहीं प्रदेश का न्यूनतम तापमान 12 से 14 डिग्री के बीच रहने वाला है। रोहिणी आचार्य ने नीतीश कुमार पर साधा निशाना। तेजस्वी यादव की बहन रोहिणी आचार्य ने नीतीश कुमार पर निशाना साधा है। साथ ही तेजस्वी यादव की जमकर तारीफ की है। रोहिणी ने कहा है कि आपको अपनी फितरत पर कोई मलाल नहीं है, फिर से बीजेपी की गोद में जाकर बैठ गए। वहीं तेजस्वी को लेकर इन्होंने कहा कि पूर्व डिप्टी सीएम ने बिहार की बेहतरी और रोजगार के बारे में बातें की हैं। समाजवादी परंपरा के निर्वहन को लेकर इन्होंने प्रण लिया है। जनता के हक की वह परवाह करते हैं। मुस्कुराते हुए कम बोलकर उन्होंने सदन में अपना जलवा बिखेरा है। आपको बता दें कि सदन में नीतीश कुमार की सरकार ने विश्वास मत हासिल कर लिया है। वहीं विपक्ष ने सदन से वॉकआउट कर दिया था। आरजेडी के तीन विधायकों ने भी नीतीश सरकार का समर्थन किया।
सरकारी स्कूलों में प्रोजेक्ट तैयार कर पढ़ाएंगे टीचर। बिहार के सरकारी स्कूलों में शिक्षक प्रोजेक्ट तैयार करके बच्चों को पढ़ाएंगे। विज्ञान विषय पर टीचर प्रोजेक्ट तैयार कर पढ़ाएंगे। patna में एससीईआरटी के द्वारा प्रोजेक्ट बेस्ड लर्निंग मेला लगाया जाएगा। इसमें कक्षा छह से लेकर आठ तक के छात्र व छात्राओं के साथ शिक्षक भी हिस्सा लेंगे। प्रोजेक्ट बेस्ड लर्निंग को बढ़ावा देने के लिए इसकी शुरुआत की गई है। साथ ही यहाँ सीखी हुई अवधारणा को प्रदर्शित किया जाएगा। पाठ्यक्रम पर ही आधारित होगा। यहाँ विज्ञान विषय पर नाटक का भी आयोजन होगा। यहाँ शिक्षकों को छह दिनों का प्रशिक्षण भी दिया जाएगा। इस कार्यक्रम का उद्देश्य शिक्षकों के प्रयास को दिखाने के लिए एक मंच देना है। इसके अलावा सीखने के बाद पढ़ाने को प्रोत्साहित करना है। बिहार विधानसभा के नए अध्यक्ष होंगे नंदकिशोर यादव। बिहार विधानसभा के नए अध्यक्ष नंदकिशोर यादव रहेंगे। बताया जाता है कि ये आज सुबह साढ़े दस बजे नॉमिनेशन करेंगे। यह बीजेपी के बड़े नेता और बिहार सरकार में लंबे समय तक मंत्री थे। इन्होंने अवध बिहारी चौधरी के खिलाफ सदन में अविश्वास प्रस्ताव लाया था। इनके बारे में बता दें कि इन्होंने छात्र जीवन से ही अपने राजनीतिक जीवन की शुरुआत की थी। फिलहाल ये पटना साहिब से विधायक हैं। साल उन्नीस सौ उनहत्तर से ये आरएसएस से जुड़े हैं। जेपी आंदोलन में भी ये सक्रिय थे। वहीं साल उन्नीस सौ इकहत्तर में ये विधान परिषद में एक्टिव हैं। साल उन्नीस सौ पंचानवे में ये पहली बार विधायक चुने गए थे। इससे पहले उन्नीस सौ अठहत्तर में patna नगर निगम से इन्होंने पार्षद का चुनाव लड़ा था। उन्नीस सौ बिरासी में ये patna के उप महापौर चुने गए थे। जीतन राम मांझी ने आरजेडी पर कसा तंज, खेला के अंपायर थे हम। पूर्व मुख्यमंत्री जीतन राम मांझी ने आरजेडी पर तंज कसा है। उन्होंने कहा है कि खेला के अंपायर हम थे, विपक्ष बिना अंपायर के खेला करना चाहता था। वहीं बिना अंपायर के निर्देश के खेला करने से नुकसान होता है, इस कारण ही विपक्ष का नुकसान हुआ है। दरअसल पूर्व सीएम ने तेजस्वी यादव के खेला करने वाले बयान को लेकर तंज कसा है और खुद को खेल का अंपायर बताया है। इधर सदन में मांझी ने कहा है कि तेजस्वी यादव और उनके साथी लोग साल दो हज़ार पाँच से पहले की स्थिति को पैदा कर रहे थे। इसकी चर्चा खुद नीतीश कुमार ने कई बार की थी। सीएम नीतीश का हम आभार व्यक्त करते हैं कि इन्होंने बिहार में पहली वाली स्थिति को पैदा नहीं होने दिया और ये एनडीए के साथ आ गए। थिएटर फेस्टिवल की 14 फरवरी से होगी शुरुआत। patna में 14 फरवरी से थिएटर फेस्टिवल की शुरुआत हो रही है। मुंबई स्कूल ऑफ ड्रामा की ओर से दुनिया के सबसे बड़े थिएटर फेस्टिवल का शुभारंभ किया जा रहा। 19 फरवरी को अलग अलग नाटकों की प्रस्तुति दी जाएगी। भारत रंग महोत्सव अपना 25वां वर्षगांठ मना रहा है। इसके तहत भारत के 15 शहरों में महोत्सव मनाया जाएगा। इसमें patna के अलावा मुंबई, पुणे, भुज, विजयवाड़ा, जोधपुर, डिब्रूगढ़, भुवनेश्वर, श्रीनगर और रामनगर आदि स्थान शामिल हैं। एक फरवरी से इस महोत्सव की शुरुआत हुई है, इक्कीस फरवरी तक चलेंगे। वहीं बता दें कि पंकज त्रिपाठी इसके ब्रांड एम्बेसडर हैं। वसुधैव कुटुंबकम वंदे भारतंगम साल 2024 का थीम रखा गया है। इसका मकसद है कि रंगमंच के माध्यम से वैश्विक एकता को बढ़ावा दिया जाए।
श्रीलंका और मॉरिशस में यूपीआई की हुई शुरुआत। भारत के यूनिफाइड पेमेंट इंटरफेस यानी यूपीआई की श्रीलंका और मॉरिशस में और मॉरिशस में शुरुआत हो गई है। पीएम मोदी ने इसे लॉन्च किया है। कई देशों ने यूपीआई में दिलचस्पी दिखाई है। इसके बाद इसका विस्तार किया जा रहा है। अब श्रीलंका और मॉरिशस के लोग भी यूपीआई का उपयोग कर सकेंगे। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने इसकी सर्विस को लॉन्च किया है। श्रीलंका और मॉरिशस से भारत आने वाले पर्यटक इसके ज़रिए पेमेंट कर सकेंगे। मॉरिशस में यूपीआई के अलावा रुपए सर्विस की भी शुरुआत की जा रही है। मालूम हो कि अभी हाल में ही फ्रांस में भी यूपीआई सर्विस की शुरुआत हुई है। इसकी मदद से एफएल टावर के टिकट बुक करने की सुविधा दी जा रही है। मालूम हो कि यूपीआई पेमेंट भारत में डिजिटल क्रांति का प्रतीक बन गया है। इस कारण दुनिया के कई देश इसे अपना रहे हैं और इसी कड़ी में श्रीलंका और मॉरिशस में इसका शुभारंभ हुआ है। रोहित शर्मा ने ट्वेल्थ फेल मूवी की की सराहना। भारतीय क्रिकेट टीम के कप्तान रोहित शर्मा ने ट्वेल्थ फेल मूवी की सराहना की है। मालूम हो कि कप्तान रोहित शर्मा अपने बयानों को लेकर चर्चा में बने रहते हैं। वहीं अब ट्वेल्थ फेल का कप्तान ने रिव्यू किया है। इन्होंने कहा है कि उन्होंने ये मूवी देखी है और ये काफी अच्छी फ़िल्म है। उनके इस रिव्यू की छोटी सी क्लिप सोशल मीडिया पर जमकर वायरल हो रही है। ये फैंस को खूब पसंद भी आ रहा। वहीं मालूम हो कि इंग्लैंड के खिलाफ पाँच मैचों की टेस्ट सीरीज़ में पहले दो मुकाबले हो चुके हैं। पंद्रह फरवरी से तीसरा मैच खेला जाएगा। रोहित शर्मा की टीम इस सीरीज़ में अच्छा प्रदर्शन करना चाहती है। इसमें टीम एक बड़ी पारी खेलना चाहती है। वहीं निजी कारणों से विराट कोहली इस पूरी सीरीज़ का हिस्सा नहीं है। यह कप्तान रोहित शर्मा के लिए एक बड़ी चुनौती है। कई कारणों से दर्ज है भारत के इतिहास में आज की तारीख। आज के दिन वर्ष सत्रह सौ अठासी में भारत में ज्यादतियों के लिए वारेन हेस्टिंग्स पर इंग्लैंड में मुकदमा चलाया गया था। आज के दिन वर्ष अठारह सौ छप्पन में ईस्ट इंडिया कंपनी का लखनऊ सहित अवध पर कब्जा हुआ था। आज के दिन वर्ष उन्नीस सौ इकतीस में नई दिल्ली भारत की राजधानी घोषित हुई थी। आज के दिन वर्ष उन्नीस सौ उनसठ में से बच्चों की पसंदीदा बारबी डॉल की बिक्री शुरू हुई थी। आज के दिन वर्ष दो हज़ार तीन में यश चोपड़ा को दादा साहब फाल्के पुरस्कार मिला था। आज के दिन वर्ष अठारह सौ उनासी में भारत की कोकिला सरोजिनी नायडू का जन्म हुआ था। घर बैठे भी मोबाइल फोन चार्ज न होने की समस्या चुटकियों में हो सकती है दूर। स्मार्टफोन आज हमारे जीवन का एक महत्वपूर्ण हिस्सा बन चुका है। ऐसे में स्मार्टफोन को लेकर कई चीजें समझना हमारे लिए बहुत ही जरूरी है। कई बार आपने देखा होगा कि फोन चार्ज नहीं होने पर हम परेशान हो जाते हैं और कई बार तो सर्विस सेंटर जाने तक की नौबत आ जाती है। लेकिन अगर आपका स्मार्टफोन भी चार्ज नहीं हो रहा है तो ऐसी स्थिति में कुछ टिप्स को अपनाकर आप ये परेशानी हल कर सकते हैं। दरअसल कई बार ऐसा होता है कि मोबाइल फोन के चार्जिंग पोर्ट में धूल जमने के कारण भी आपका फोन चार्ज लेना बंद कर सकता है। इसलिए घर पर ही यदि आप इसे साफ कर लेते हैं तो आपकी समस्या दूर हो सकती है। इसके अलावा ढीला कनेक्शन के कारण भी ऐसी समस्या आ सकती है, लेकिन एक बार इसे भी अच्छी तरह से जांच ले। कई बार टूटे हुए चार्जिंग पोर्ट और या खराब एडॉप्टर भी मोबाइल फोन चार्ज न होने का कारण हो सकते हैं।
आज के वायरल खबर में हम बात करेंगे केंद्र सरकार द्वारा साइबर स्वच्छता केंद्र की स्थापना के बारे में। सोशल मीडिया के इस जमाने में कई ऐसी खबरें हैं जो वायरल होती रहती हैं। इनमें से कई खबरें सही होती हैं तो कई खबरें फर्जी भी होती हैं। अब इसी कड़ी में हमने केंद्र सरकार से संबंधित एक और खबर को वायरल होता पाया, जिसके मुताबिक लोगों को साइबर सुरक्षित रहने की सलाह दी जा रही। साथ ही इसके लिए भारत सरकार ने नेटवर्क और सिस्टम को नुकसान पहुंचाने वाले मालवेयर और बॉटनेट की जांच के लिए साइबर स्वच्छता केंद्र की स्थापना की है। जब हमने इस खबर की पड़ताल की तो हमने पाया कि ये खबर सही है। पीआईबी ने भी इसकी पुष्टि की, जहां बताया गया है कि यह केंद्र at the rate G O I underscore M E I T Y के डिजिटल इंडिया का हिस्सा है, जिसका लक्ष्य सुरक्षित साइबर स्पेस बनाना और बॉटनेट संक्रमण की पहचान करना है। हम प्रतिदिन आपसे पांच ऐसे जरूरी सवाल पूछेंगे और उसके जवाब बताएंगे जो कि बीपीएससी, बिहार पुलिस, दरोगा समेत एसएससी जैसे अन्य प्रतियोगी परीक्षाओं में काम आएंगे। सवाल इतिहास, बिहार स्पेशल, विज्ञान, current affairs और भूगोल से रहेंगे। पूछे गए पांच सवालों में आपने कितना सही उत्तर दिया है ये हमें कमेंट करके जरूर बताएं। तो हमारा पहला सवाल है, दूसरा सरस आजीविका मेला कहाँ शुरू हुआ है? ऑप्शन ए है patna, ऑप्शन बी है लखनऊ, ऑप्शन सी है जम्मू कश्मीर, ऑप्शन डी है हिमाचल प्रदेश। इसका सही उत्तर है जम्मू कश्मीर। चेन्नई सुपर किंग्स ने बॉलीवुड में किससे अपना ब्रांड एम्बेसडर बनाया है? ऑप्शन ए है रणवीर सिंह, ऑप्शन बी है विक्की कौशल, ऑप्शन सी है कैटरीना कैफ, ऑप्शन डी है दीपिका पादुकोण। इसका सही उत्तर है कैटरीना कैफ। कृषि वैज्ञानिक और हरित क्रांति के जनक डॉक्टर एम एस स्वामीनाथन को मरणोपरांत किससे सम्मानित किया जाएगा? ऑप्शन ए है पद्मश्री से, ऑप्शन बी है पद्म विभूषण से, ऑप्शन सी है भारत रत्न से, ऑप्शन सी है पद्म भूषण से। इसका सही उत्तर है भारत रत्न से। बिहार में मिशन मानव विकास योजना कब शुरू हुई थी? ऑप्शन ए है 2015 में, ऑप्शन बी है 2016 में, ऑप्शन सी है 2017 में, ऑप्शन डी है 2018 में। इसका सही उत्तर है 2015 में। बिहार के किस जिले में बहुरंगी ग्रेनाइट पाया जाता है? ऑप्शन ए है जमुई, ऑप्शन बी है बांका, ऑप्शन सी है नवादा, ऑप्शन डी है गोपालगंज। इसका सही उत्तर है नवादा। बीते दिन हमारे द्वारा पूछे गए सवाल का आप लोगों में से बहुत लोगों ने अपना जवाब हमें हमारे कमेंट सेक्शन बॉक्स में लिखकर दिया था। जिन्होंने हमारे द्वारा पूछे गए सवाल का जवाब दिया उनके नाम है मोहम्मद साकिर हुसैन, अतीक खान, भरत प्रसाद, महेंद्र दास, अनवर हुसैन, राजकिशोर महतो, पूजा कुमारी, नौसाद रजा, सुरेंद्र सुमन, धीरज कुमार, गोनर शर्मा, मुकेश कुमार, वेद प्रकाश सिंह, पवन सिंह, मंजू देवी, राजीव कुमार, सुमित पटेल, जयप्रकाश यादव, कंचन कुमारी, गोलू कुमार। इसके साथ ही बढ़ते हैं आज के सवाल की ओर। आज का सवाल है, आपकी पसंदीदा राजनीतिक दल कौन और क्यों है? आप अपना जवाब हमें हमारे कमेंट सेक्शन बॉक्स में लिखकर जरूर बताएं। आज के लिए इतना ही। बिहार के तमाम खबरों के साथ बने रहने के लिए देखते रहे Bihari news. और साथ ही अगर आप यूट्यूब से देख रहे हैं तो चैनल को लाइक करना और सब्सक्राइब करना। अगर आप फेसबुक से देख रहे हैं तो पेज को फॉलो करना ना भूलें। धन्यवाद।